नमस्कार, इंफोबक की फ्रेश अपडेट्स में आप सब का स्वागत है, अभी तक की बड़ी खबरे इस प्रिकार हैं। सेना ने लोसी पर तंगदार सेक्टर में घुसपैट की नाकाम देर रात से मुढभेड जारी, भारतिय जवानों ने मुढभेड में तीन आतंकी मार गिराए। जमुकश्मीर विधानसभा चुनाफ के लिए इसी हुई सक्थ रैलियों में कुर्सियों से लेकर खाने तक की कराई जाएगी विडियोग्राफी। विधानसभा चुनाफ के प्रचार में नजर नहीं आएंगे गुलाम नभी आजाद डीपी एपी ने पहले चरन के चुनाफ के लिए जारी की है 15 प्रतियाशियों की सूची, स्वास्ते संबंदी मुद्दों को देखते हुए विश्राम कर रहे हैं आजाद। जमु कश्मीर चुनाफ के पीडीपी उमीदवारों की नए लिस्ट जारी महबूबा मुफ्ती ने 17 नामों का किया एलान। रामबन में बादल फटने से 3 की मौत, 4 लापता, राहत और बचाफकारे जारी। केंदर सरकार ने UPSC परिक्षाओं में उमीदवारों की पहचान आधार से सत्यापित करने का किया फैसला, ये कदम परिक्षाओं में धोका दड़ी, रोकने और पार दर्शिता बढ़ाने के लिए उठाया गया है। आधार प्रमानी करन पूरी तरह से स्वैचिक होगा।